हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम होगा, SSC MTS हवलदार का एग्ज़ाम 5 जुलाई से 22 जुलाई के बीच में होगा और आज के वीडियो में हम CRENT AFFAIRS के क्वेश्चन करेंगे, टॉप 25 क्वेश्चन, और इनसे बाहर आपका CRENT AFFAIR नहीं आएगा। CRENT AFFAIR की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं आज से, और CRENT AFFAIR के जो क्वेश्चन करवाऊंगा वही क्वेश्चन CRENT AFFAIR के एमटीएस हवलदार एग्जाम में आएंगे। तो वीडियो को एंड तक पूरा ध्यान से देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट किया जाए। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। फर्स्ट क्वेश्चन आज का, मिस यूनिवर्स 2021 में कितने देशों का प्रतिनिधित्व करने वाली महिलाओं ने भाग लिया? देखिए, मिस यूनिवर्स 2021 में टोटल 80 देशों का प्रतिनिधित्व करने वाली महिलाओं ने भाग लिया है। ऑप्शन यहाँ पे 3 राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन देखिए, विश्व अल्जाइमर दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? देखिए, world Alzheimer's day is observed on which of the following days. विश्व अल्जाइमर दिवस हम 21 सितंबर को मनाते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन 2 इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्सीवां सी एस आई आर स्थापना दिवस कब मनाया गया? अस्सीवां सी एस आई आर स्थापना दिवस 26 सितंबर 2021 को मनाया गया है। ऑप्शन यहाँ पे 1 जो है ना वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 34वीं अखिल भारतीय डाक कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है? 34वीं अखिल भारतीय डाक कुश्ती चैंपियनशिप की मेजबानी की बात करें तो ये नई दिल्ली शहर कर रहा है। ऑप्शन यहाँ पे 3 जो है ना वो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थानू, अ, पद्मनाभन का सितंबर 2021 में निधन हो गया। वह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंध रखते थे? थानू पद्मनाभन का सितंबर 2021 में निधन हुआ है और वो संबंध रखते थे भौतिक विज्ञान के क्षेत्र से। तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे 4 जो है ना वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवंबर 2021 में किस जिले में पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन करने के लिए उत्तर प्रदेश का दौरा किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवंबर 2021 में पूर्वांचल एक्सप्रेस का उद्घाटन करने के लिए उत्तर प्रदेश का दौरा किया सुल्तानपुर जिले में। यहाँ पे ऑप्शन 2 जो है ना वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2021 में भारत ने कितने पदक जीता? तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप 2021 में भारत ने टोटल 3 पदक जीते हैं। ऑप्शन यहाँ पे 3 जो है ना वो राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वर्ष 2021 में कितने पद्म विभूषण पुरस्कार प्रदान किए? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने वर्ष 2021 में टोटल सात जो है ना पद्म विभूषण पुरस्कार प्रदान किए हैं। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है वो करेक्ट आंसर होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और एमटीएस की अच्छे से तैयारी कर रहे हो तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लो। यहाँ पर रोज़ाना आपको एमटीएस का वीडियो मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में किस राज्य सरकार ने एससी ओबीसी के विकास के लिए धन को मंजूरी दी है? तो ये दी है राजस्थान राज्य सरकार ने। ऑप्शन यहाँ पे फोर जो है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2021 में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पीसीबी के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है फैजल हसनैन को। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है ना वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सऊदी अरब ने अक्टूबर 2021 में होने वाले Middle East Green Initiative Summit में किसे आमंत्रित किया है? तो ये किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिनी आईपे ने अगस्त 2021 में किसके प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? तो ये किया है Life Insurance Corporation of India यानी कि भारतीय जीवन बीमा बीमा निगम के रूप में। तो यहाँ पे ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में अमृतांजन हेल्थ केयर के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए, अमृतांजन हेल्थ केयर के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है यहाँ पे बजरंग पूनिया और मीराबाई चानू को। ऑप्शन टू यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2021 में एशियाई स्क्वेज महासंघ एएसएफ का उपाध्यक्ष किसे चुना गया? तो ये चुना गया साइरस पोंचा को। ऑप्शन यहाँ पे थ्री जो है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 में विश्व में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का बैलन डे आर पुरस्कार किसने जीता? देखिए, बैलन डे और जो पुरस्कार है इसे जीता है फुटबॉलर लियोनेल मेसी ने। ऑप्शन यहाँ पे टू जो है ना वो राइट आंसर होगा। Next question, P Keshav Rao का अगस्त 2021 में निधन हो गया। वह किस उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश थे? तो ये थे दोस्तों तेलंगाना राज्य के जो है ना ये उच्च तेलंगाना उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश थे ये। ऑप्शन वन राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य को सोजत मेहंदी के लिए भौगोलिक संकेत जीआई टैग मिला है?
सोजत मेहंदी के लिए जीआई टैग राजस्थान राज्य को मिला है। ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य को देश के मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का पुरस्कार दिया गया? मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का पुरस्कार सिक्किम राज्य को दिया गया। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवंबर 2021 में किस राज्य ने संजय दत्त को ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है? तो ये किया है अरुणाचल प्रदेश ने। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2021 में निम्न में से किसने पर्यावरण स्थिरता श्रेणी में स्वर्ण पुरस्कार प्राप्त किया? तो ये किया है एनएमडीसी लिमिटेड ने। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व मृदा दिवस 2021 की विषय वस्तु क्या है? तो थीम जो है ना वो है halt salt salinisation enhance soil production. Option यहाँ पे टू करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिसंबर 2021 में भारतीय वायुसेना द्वारा एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली के पहले स्क्वाड्रन को किस क्षेत्र में तैनात किया जाएगा? पंजाब सेक्टर में। ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2021 में असम पुलिस में महानिरीक्षक के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो ये बनी है वायलेट बरुआ। ऑप्शन टू यहाँ पे राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2021 में विश्व के दूसरे सबसे बड़े रिफर्बिश्ड नेशनल जीन बैंक का उद्घाटन किसने किया? देखिए, रिफर्बिश्ड नेशनल जीन बैंक का उद्घाटन किया नरेंद्र सिंह तोमर ने। ऑप्शन थ्री राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर साल किस दिन को सशस्त्र सेना झंडा दिवस के रूप में मनाया जाता है? सात दिसंबर को। ऑप्शन टू करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।